नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. BSSC ने अब हद कर दिया है। आठ सितंबर तक डेट दिया गया था कि काउंसलिंग के बारे में सूचना दी जाएगी। छात्र आयोग पहुंचते हैं तो वहां उसके खिलाफ नोटिस दिया जाता है कि यहाँ पर केस दर्ज किया जाएगा, थाना पहुंचाया जाएगा, लेकिन कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं दी जा रही है और छात्र जो हैं काफ़ी परेशान हैं। हमें फ़ोन कर रहे हैं, जितने टीचर हैं उनको फ़ोन करके वो पूछना चाह रहे हैं कि आखिर किस कारण से, आखिर ये कौन सा कार्य चल रहा है जो कि सात साढ़े सात सालों से अभी तक पूरा नहीं हो पाया, काउंसलिंग का डेट नहीं घोषित किया गया। हमारे साथ हैं रहमान सर, इन्हीं से जानेंगे क्योंकि छात्र जो हैं अभी इन्हीं का स्टेटमेंट सबसे ज़्यादा सुनना चाहते हैं। सर, क्या हुआ सर, आखिर हद हो गया अभी BSSC के द्वारा?
देखिए, मैं सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा क्योंकि छात्रों के मुद्दा को आप हमेशा उठाते रहें और छात्रों के प्रति मैं भी बहुत चिंतित भी हूँ, व्याकुल भी हूँ और कहने का कोई शब्द नहीं बच रहा है, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है आदेश कि आप देखिएगा कि आखिर आयोग कर क्या रहा है, ये BSSC है क्यों? मेरा सबसे पहला प्रश्न यह उठता है, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से मैं चरण वंदन कर रहा हूं उनको कि आप सब काम किए, शराबबंदी किए, ग्रेट सैल्यूट, दहेजबंदी के विरुद्ध आपने किया ग्रेट सैल्यूट, गंगा सफाई अभियान के लिए आपने किया ग्रेट सैल्यूट, तो एक ग्रेट सैल्यूट और ले लीजिए और कम से कम BSSC और बीपीएसएससी जैसा आयोग जो छात्रों के लिए अहितकारी कार्य कर रहा है उसको भंग कर दीजिए। मैं कुछ नहीं मांग रहा हूँ, किसी से न दुश्मनी, छात्र मेरे बच्चे हैं, वो पास करेंगे तभी मेरा भी वजूद है। और स्पष्ट रूप से मैं ये कहना चाह रहा हूँ BSSC आयोग के अध्यक्ष महोदय से और सचिव महोदय से कि आखिर ये इनकी मंशा क्या है। आप आज नहीं, दो महीना बाद, चार महीना बाद, छः महीना बाद, फिर सात साल बाद ही आप अपना क्रियाकलाप पूरा करेंगे, तो आप स्पष्ट कहने में क्यों डर रहे हैं भाई? मीडिया, प्रिंट मीडिया है, आप लोग हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जितने आप लोग का चैनल है, इस सारे मीडिया में एक बार आके स्पष्ट रूप से बोल दें कि वेबसाइट से ही बोल दें, अपने वेबसाइट पर दे दें कि इतना तारीख को हम सूचना दे देंगे, इतना तारीख से ये होगा, इतना तारीख से ये होगा, इतना तारीख से ये होगा।
वेबसाइट पर ही बोल दे अपने सर।
हम पूछे तो हमको कुछ जवाब दें, आप पूछे तो आपको कुछ जवाब दें, कोई और पूछे तो कोई कुछ जवाब दे। इसका मतलब कि छात्रों के साथ अब केवल उनके बेरोजगारी के साथ आप नहीं खेलना है, आप छात्रों के मानसिकता के साथ खेलना है। पागल बन जाएंगे छात्र वैसी परिस्थिति में कि एक एक परीक्षा के लिए आठ आठ साल इंतजार कर, करना पड़े। आठ तक आपने कहा था कि सब कुछ क्लियर कर देंगे, अभी तक आपने कुछ क्लियर नहीं किया। वन पॉइंट वन गुना लीजिएगा, ढाई गुना लीजिएगा, दो गुना लीजिएगा, वो भी कभी क्लियर नहीं किया। आपने ये कहा कि एक भी लड़का, एक भी सीट खाली नहीं रहेगा, चलिए हम लोग ये भी सीट मान लें, लेकिन आपके मुंह से सुनी हुई बात बच्चों को जितना संतुष्टि पहुंचाएगी उतना आपके और हमारे मुंह से सुनी हुई बात का नहीं पहुंचाएगी। इसलिए मैं माननीय आयोग BSSC के अध्यक्ष महोदय से, सचिव महोदय से सिर्फ और सिर्फ अब एक विनती कर रहा हूं कि जो है उसको आप मीडिया के माध्यम से या अपने वेबसाइट पर डाल दीजिए, ताकि बच्चों में जिस तरह का उहापोह की स्थिति बनी हुई है, उहापोह की स्थिति समाप्त हो और बच्चे को लगे कब कितने तारीख को हो जाएगी। अभी मैं परसों बात कर रहा था तो परसों पता चला कि इनका सब कुछ बन के तैयार हो रहा है, सब कुछ तैयार हो रहा है। ग्यारह हज़ार एक सौ बीस सीट है तो ग्यारह हज़ार एक सौ बीस सीट, तेरह हज़ार एक सौ बीस सीट है तो तेरह हज़ार एक सौ बीस सीट पूरा का पूरा फुल होगा।
तेरह हज़ार एक सौ बीस।
तो मेरे, मैंने सवाल सवाल पूछना मेरा लाजमी था, तो मैंने कहा कि पुलिस विभाग में जिसमें टाइपिंग नहीं है, नॉन टाइपिंग नहीं है, टाइपिंग नॉन टाइपिंग का केस नहीं है, पुलिस विभाग में फिजिकल भी है, और जो लड़का फिजिकल नहीं क्वालिफाई किया क्या उसको भी आप ले लीजिएगा? जब उसको लीजिएगा तब ना तेरह हज़ार एक सौ बीस में तो कोई सीट खाली नहीं रहेगा। तो बोला कि नहीं, टाइपिंग और नॉन टाइपिंग में और बाकी जो अनसीट है पुलिस का छोड़ के, फिजिकल छोड़ के, उसमें से एक भी सीट खाली नहीं रहेगा। और छात्र की जो इच्छा है, 2014 में जो फॉर्म छात्र भरे हैं उनकी जो इच्छा है उन्हीं के अनुसार सब कुछ होगी। अब आयोग से मैं यह विनती कर रहा हूँ, अध्यक्ष महोदय से, सचिव महोदय से, अब माननीय मुख्यमंत्री से भी विनती कर रहा हूँ कि आप हस्तक्षेप कीजिए, क्योंकि बच्चे पागल हो गए हैं, चैनल वाले पागल हो गए हैं, मैं पागल हो गया हूं। अब पता नहीं बच्चे के साथ कब तक इस तरह का खिलवाड़ करते रहिएगा। बच्चों की कोई गलती नहीं, मासूम बच्चों के साथ आप ज़बरदस्त लगातार खिलवाड़ हो रहा है। इसलिए आप मेहरबानी करके किसी भी परिस्थिति में काउंसलिंग का डेट निकालिए और काउंसलिंग का डेट निकाल के ये तेरह हज़ार एक सौ सीट, एक सौ बीस सीट भरिए, ताकि इन बच्चों की बेरोजगारी दूर हो और लंबे समय से चला आ रहा संशय, लंबे से चला आ रहा तनाव वो समाप्त हो जाए। क्या जरूरत है बच्चों को कर्मचारी से आयोग जाने का? क्यों जाएंगे रोड पर? बच्चे पढ़ने आए हैं, लेकिन जब आप ही प्रभु इस तरह का काम कर रहे हैं, कुछ सूचना दे ही नहीं रहे, तो हम अपनी आवाज़ कहाँ मांगेंगे? अमेरिका जाएं, नरेंद्र मोदी से अपनी आवाज़ मांगे हम लोग? हम लोग फ्रांस जाएं कि इंग्लैंड जाएं? हम लोग जब भी अपनी डिमांड मांगेंगे तो अपने सरकार से मांगेंगे, अपने मुखिया से मांगेंगे, अपने BSSC के अध्यक्ष और सचिव महोदय से मांगेंगे, और आप जवाब दे नहीं रहे। बच्चे व्याकुल हैं, तरह तरह परेशान हैं। तो वैसी परिस्थिति में मेरी विनती आपके चैनल से माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी, माननीय अध्यक्ष BSSC, माननीय सचिव BSSC से कि जितना जल्दी हो सके एक सूचना आप जरूर दीजिए, ताकि बच्चों पर जो गुजर रही है वो दूर हो सके।
सर, सूचना की ज़रूरत है कि अब सर कार्रवाई की ज़रूरत है, काउंसलिंग किया जाए सर?
नहीं, सूचना का मतलब वही हुआ कि आप कब से कब से काउंसलिंग करा रहे हैं। आप बोलते हैं पंद्रह सितंबर के पहले किसी हालत में काउंसलिंग करा देंगे, और आज नौ तारीख हो गया, नौ छः छः दिन में क्या काउंसलिंग कराइएगा आप? ये तो इसका मतलब कि पंद्रह तारीख वाली बात आपकी गलत हो गई। तब इसके बाद आप काउंसलिंग कब कराइएगा प्रभु, इसी की सूचना दीजिए।
तेरह हज़ार एक सौ सीट, एक सौ बीस सीट खाली नहीं रहना चाहिए, इसकी सूचना दीजिए। आप 2014 वाले बच्चों के साथ अब इंसाफ करेंगे, इसकी सूचना दीजिए। जो सूचना देना है जल्दी दीजिए, क्योंकि बच्चे बहुत परेशान हैं। आपसे, सरकार से, आयोग से, अध्यक्ष से, सचिव से, ना आपको, ना हमको, ना बच्चों को कोई व्यक्तिगत दुश्मनी नहीं है। हम लोग को केवल और केवल एक चीज़ की चाहत है कि पापी पेट का सवाल है, बेरोजगार हैं, हमारी बेरोजगारी दूर कीजिए और जितना जल्दी हो सके इस 2014 के BSSC का जो इंटर स्तरीय फर्स्ट वैकेंसी है, इसका पटाक्षेप कीजिए, पटाक्षेप कीजिए, पटाक्षेप कीजिए।
तो ये थे रहमान सर। और BSSC ने सच में काफ़ी हद हो गया है, सात सालों से परीक्षा चल रही है और काउंसलिंग के लिए अंतिम चरण में आने के बाद छात्र और ज़्यादा व्याकुल हो गए हैं, क्योंकि वो इंतज़ार करते करते थक गए हैं। और आठ तारीख तक डेडलाइन था कि आठ तारीख तक सूचना दे दी जाएगी, लेकिन उस समय तक भी कुछ भी नहीं आ पाया। तो आयोग से गुजारिश है कि जल्द से जल्द कार्य करें। आखिर कौन सा आप काम कर रहे हैं, आपका गठन ही किया गया है परीक्षाओं को लेने के लिए, लेकिन कोई भी सूचना नहीं आ रही है। लेट है तो आप एक वेबसाइट पर अपना उसका दे दें कि हाँ संभावित इतने समय से हम करेंगे, काउंसलिंग शुरू करेंगे, लेकिन कोई सूचना नहीं दी जा रही है। और ऊपर से जब छात्र आयोग पहुंचते हैं तो आपके द्वारा ही ये धमकी दी जाती है कि यहाँ पर एफआईआर किया जाएगा, थाने में भेजा जाएगा कार्य में बाधा पहुंचाने के लिए। लेकिन कार्य आपका कैसा चल रहा है कि अभी तक कुछ भी सूचना नहीं मिला है। तो जल्द से जल्द हम आशा करेंगे कि आपके द्वारा सूचना दी जाएगी और काउंसलिंग का डेट जल्द से जल्द घोषित किया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।